करंट अफेर्स 11 जुलाई हाल ही में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने मद्धि प्रदेश के किस जिले में 750 मेगावाट की सोल परियोजना को सुरू किया है उत्तर रीवा जिले में मद्धि प्रदेश ये है मैप में मद्धि प्रदेश मद्धि प्रदेश की राजधानी भोपाल मद्धि प्रदेश में जिलों की संख्या 52 और इसकी अस्थापना 1 नॉंबर 1995 हुई थी हाल ही में किस देश ने डवलू एच ओ से अधिकारिक रूप में अलग होने के लिए फैसला लिया है उत्तर अमेरिका ने डवलू है हाल ही में रच्छा मंतरी राजनाथ सिंग ने किस राज में 6 नए पुलों का उदगाटन किया है उत्तर जम्मू कस्मीर जम्मू कस्मीर जम्मू कस्मीर ये है मैप में जम्मू कस्मीर इसकी अस्थापना 31 सक्टुबर 2019 में संग सासित प्रदेश के रूप में हुई थी इसने 20 जिले हैं इसकी राजधानी स्री नगर विंटर में जम्मू समर में हाल ही में 61 वर्ष बाद योब थिमा वाट सोनी सितली को किस राज़ में खो जा गया है उत्तर तिरपुरा राज़ में ये है मैप में तिरपुरा तिरपुरा की राजधानी अगर तला जिलो की संख्या आठ और इसकी अस्थापना 21 जनौरी 1932 में हुई गेटिंग कॉम्पिटेटिव आफ प्रेक्टिशनर्स गाइट फॉर इंडिया पूस्तक का विवोचर किस ने किया है उत्तर आर सी भारगों ने हाल ही में आई आर वियाई की रिपोर्ट के अनुसार बजार के कर्ज के मामले में कौन सा राज अасть अगरणी है उत्तर तमिल नाडू ये है मैप में तमिलनाडू तमिलनाडू की राजधानी चेन्नी नई तमिलनाड के स्थापना 26 जनौरी 1950 में थी तमिलनाड में जिलो की संख्या 38 तमिलनाड यहां पर प्रमुक उद्यान अभ्यान है बेदा अंतगल अभ्यान मुदू मलय अभ्यान इंद्रा गाधी अभ्यान यहां के सियम है एदा पड़ी के पलानी स्वामी यहां विधान सभा म में 234 सीटे हैं यहां के गवर्नर है बन्वारी लाल प्रोहित लोग सभय में 49 सीटे और राजी सभय में 18 सीटे हैं इंडिया ग्लोबल बीक 2020 सम्मेलन कहां आयोजित किया गया है उत्तर ब्रिटेन किस देश की स्वास्ति स्क्वास खिलाडी रानेम एल वेली ने रिटार्मे में लग्जरी राइट मल्टी ब्रांट लग्जरी कार्सोरों ने अपने ब्रांड अमबैस्टर की से चुना है उत्तर सुखवीर सिंग को किस देश में हाल ही में डीडी न्यूज को छोड़कर सभी भारतिये न्यूज चैनल उपर बैन लगा दिया गया है उत्तर नैपाव रील नामक सार्ट वीडियो फीचर लाउंच करने की खुशड़ा की है इंस्टाग्राम ने कल का मुक्ष परस्म इंस्टाग्राम पर हाल ही में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले सेलीबरिटी कौन बने हैं ड्वैन जांसन आज का मुक्ष प्रस गूगल ने हाल में गूगल प्लस को किस नए नाम से फिर लांच किया है उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें चैनल को सब्सक्राइब करें जरूर करें धन्यवाद